पिछले भाग में हम यहाँ तक पढ़े थे, अब यहाँ से पढ़ेंगे। जय श्री गणेशाय नमः। जय हनुमान जी सुनिए। तरु पल्लव महु रहा लुकाई, करई विचार करो का भाई। तेहि अवसर रावणु तह आवा, संग नारी बहु किए बनावा। हनुमान जी वृक्ष के पत्तों में छिप रहे और विचार करने लगे कि हे भाई क्या करूं, इनका दुख कैसे दूर करूं। उसी समय बहुत सी स्त्रियों के साथ लिए सज धज कर रावण वहां आया। बहुविधि खल सीतहि समुझावा, साम दान भय भेद दिखावा। रा, कह रावणु सुनु सुमुखी सयानी, मंदोदरी आदि सब रानी। दुष्ट ने सीता जी को बहुत प्रकार से समझाया, साम दान भय और भेद दिखलाया। रावण ने कहा, हे सुमुखी, हे सयानी, सुनो मंदोदरी आदि सब रानियों को। तव अनुचरी करऊ पन मोरा, एक बार बिलोकु मम ओरा। तृण धरि ओट कहती वैदेही, सुमिरी अवधपत अवधपति परम सनेही, सुमिरी अवधपति परम सनेही। मैं तुम्हारी दासी, मंदोदरी आदि सब रानियों को मैं तुम्हारी दासी बना दूंगा, यह मेरा प्रण है। रावण ने ऐसा कहा। तुम एक बार मेरी ओर देखो तो सही। अपने परम स्नेही कौशलाधीश श्री रामचंद्र जी का स्मरण करके जानकी जी तिनके की आड़ पर्दा करके कहने लगी। अपने परम स्नेही कौशलाधीश श्री रामचंद्र जी का स्मरण करके जानकी जी तिनके की आड़ पर्दा करके कहने लगी। सुनु दस मुख खद्योत प्रकाशा, कबहु की नलिनी करई विकासा। असमन समुझ कहती जानकी, खल सुधि नहीं रघुबीर बान की। हे दशमुख सुन, जुगनू के प्रकाश से कभी कमलिनी खिल सकती है। जानकी जी फिर कहती हैं, तू अपने लिए भी ऐसा ही मन में समझ ले। रे दुष्ट, तुझे श्री रघुवीर के बाण की खबर नहीं है। सठ सुने हरि आने ही मोही, अधम निलज्ज लाज नहीं तो ही। रे पापी, तू मुझे सुने में हर लाया है। रे अधम निर्लज, तुझे लज्जा नहीं आती। आपु ही सुनी खद्योत सम, राम राम ही भानु समान। पुर परुष बचन सुनि काढ़ियसी, बोला अति खिसियान। अपने को जुगनू के समान और श्री रामचंद्र जी को सूर्य के समान सुनकर और सीता जी के कठोर वचनों को सुनकर रावण तलवार निकालकर बड़े गुस्से में आकर बोला, सीता सीता तय मम कृत अपमाना, कटिहऊ। गुस्से में आकर बोला, सियापति रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय, पवन हनुमान की जय। सीता तय मम कृत अपमाना, कटिहौ तव सिर कठिन कृपाना। नाहि तस नाहि तसपदि मानु मम बानी, सुमुखी होती न त जीवन हानि। सीता, तूने मेरा अपमान किया है, तेरा, मैं तेरा सिर इस कठोर कृपाण से काट डालूँगा, रावण ने ऐसा कहा। नहीं तो अब भी जल्दी मेरी बात मान ले, हे सुमुखी, नहीं तो जीवन से हाथ धोना पड़ेगा। श्याम सरोज दाम सम सुंदर, प्रभु भुज करि कर सम दस कंधर। सो भुज कंठ की तव असि घोरा, सुनु सठ अस प्रवान पन मोरा। सीता जी ने कहा, हे दस ग्रीव भुज, प्रभु की भुजा जो श्याम कमल के माला के समान सुंदर और हाथों की और हाथी की हाथी की सूंड के समान पुष्ट तथा विशाल है, या तो वह भुजा ही मेरे कंठ में पड़ेगी या तेरी भयानक तलवार ही। रे सठ, सुन, मे यही मेरा सच्चा प्रण है। चंद्रहास हरु मम परितापम, रघुपति बिरह अनल संजातम। शीतल निशित बहसी बरधारा, कह सीता हरु मम दुख भारा। सीता जी कहती हैं, हे चंद्रहास तलवार, श्री रघुनाथ जी के विरह की अग्नि से उत्पन्न मेरी बड़ी भारी जलन को तू हर ले। हे तलवार, तू शीतल, तीव्र और श्रेष्ठ धारा बहाती है, अर्थात तेरी धारा ठंडी और तेज है, तू मेरे दुख के बोझ को हर ले। सुनत बचन सुनत बचन पुनि मारन धावा, मैं तनया कही नीति समुझा नीति बुझावा। कहे सी सकल निशिचरिन्हा बोलाई, सीतहि बहु विधि त्रासहु जाई। सीता जी के वचन सुनते ही वह मारने दौड़ा। तब तब मैं दानव की पुत्री मंदोदरी ने मंदोदरी ने नीति कहकर उसे समझाया। तब रावण ने सब राक्षसियों को बुलाकर कहा कि जाकर सीता को बहुत प्रकार से भय दिखाओ, भय दिखलाओ। मास दिवस महु कहाँ न माना, तो मैं मारबी काढ़ी कृपाना। यदि महीने भर में यह कहा न माने तो मैं इसे तलवार निकाल कर मार डालूँगा। भवन गयऊ दस कंधर, इहाँ पिशाचिनी वृंद। सीतहि त्रास दिखावही, धरहि रूप बहुमंद। सियापति रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय, पवन हनुमान की जय। यो कहकर रावण घर चला गया। यहाँ राक्षसियों के समूह बहुत से बुरे रूप धर कर सीता जी को भय दिखलाने लगे। सियापति रामचंद्र की महादेव पवन हनुमान की जय। जय सिया राम।
सियापति रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय, पवन सुत हनुमान की जय।